आज हम मेरठ की दक्षिण विधानसभा में मौजूद है। सियासत की रणभेरी, सियासत के सबसे बड़े अखाड़े की शुरुआत हो चुकी है। जाति का गणित, सियासी गणित, ये कुछ समझते हैं आपकी नहीं समझते? आप 300 यूनिट मुफ्त बिजली समझते हैं, ये खेल कर जाएंगे आखिरी वक्त। तो फिर आप महाराष्ट्र में क्यों नहीं आंदोलन करते? वहां के पता है आपको गन्ना समर्थन मूल्य का दाम क्या है? आप केरला में क्यों नहीं करते? आंध्र प्रदेश में क्यों नहीं करते? कर्नाटका में क्यों नहीं करते? यूपी में ही क्यों कर रहे हैं? किसान तो फिर पूरे देश में। आपने वैक्सीन के बाद कार्ड क्यों बांटे जिसमें प्रधानमंत्री मोदी थे और साथ में नीचे लिख दिया बहुत बहुत शुक्रिया प्रधानमंत्री जी हमें मुफ्त में वैक्सीन लगाने के लिए, क्यों किया भाई?
आठ लाख उनहत्तर हजार तीन सौ चौबीस लैपटॉप आज तक नहीं पता कहाँ है।
ठीक है, आपने जेल में क्यों नहीं डाल दिया? सरकार आपकी।
और पेट्रोल को भी सरकार जीएसटी में लाना चाहती।
अरे भैया आपकी जीएसटी, आपका जीडीपी, इसका क्या करें? झुंझुने क्या करें? चाटे चूमे बिछाक सोजा करें क्या भैया? इतना बता दो बस। अखिलेश यादव के पहले बयान वाली वैक्सीन लगाई थी या दूसरे बयान वाली?
भारत के टैक्स पेयर के पैसे की किसी के बाप का हिंदुस्तान नहीं है, ये भारत के लोगों का है, लोकतंत्र का देश है।
ठीक है, मतलब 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 जब अखिलेश यादव ने कहा ये बीजेपी की वैक्सीन है तो आपने चिट्ठी लिखी, आपने उनके खिलाफ गए, आपने ट्वीट किए, मैसेज किए, सब किया।
अब जब उस, उस गलती को सुधारा ना,
गलती थी, ठीक है, गलती थी।
योगी सरकार बिल्कुल भी एनकाउंटर को बढ़ावा नहीं दे रही, लेकिन भय मुक्त समाज।
है मुक्त समाज बनाते बनाते आपने एक पत्नी का सुहाग छीन लिया, एक बेटे के सर से उसके पिता का साया हटा दिया। ऐसा भयमुक्त समाज किसी को नहीं चाहिए। भैया हाथ जोड़ के प्रणाम आपसे। नमस्कार, News World India देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ kavendra chauhan और आज एक बार फिर आपका खास कार्यक्रम माहौल गर्म है में आपका स्वागत है। सियासत की रणभेरी में सियासत के सबसे बड़े अखाड़े की शुरुआत हो चुकी है। ऐसे में सभी पार्टियों ने अपने अपने हिसाब से दंगल भी खेलना शुरू कर दिया है। हम लगातार हर विधानसभा में जा रहे हैं, लोगों से बात कर रहे हैं, नेताओं से बात कर रहे हैं और नेता और जनता के बीच एक बांध बनने का काम कर रहे हैं। ऐसे में आज हम मेरठ की दक्षिण विधानसभा में मौजूद हैं, या हमारे साथ नेतागण मौजूद हैं और साथ ही साथ हमारे साथ यहाँ की सम्मानित जनता भी मौजूद है। सभी से बात करेंगे, हमारे सवाल होंगे, नेताओं के जवाब होंगे और सभी समस्याओं का हल निकालने की कोशिश करेंगे। इसी के साथ ये जानने की भी कोशिश करेंगे जो चुनावी शंखनाद हो चुका है, उसकी जो रणभेरी बच चुकी है, उसमें आखिर क्या कुछ निकलकर सामने आने वाला है। आपका सबका परिचय करा देता हूं। तो मेरे साथ सबसे पहले मोहम्मद अब्बास साहब मौजूद हैं, आप पूर्व राज्य मंत्री हैं समाजवादी पार्टी से, बहुत बहुत स्वागत है आपका। इसके साथ ही तरुण गोयल साहब मौजूद हैं, आप जिला उपाध्यक्ष हैं आम आदमी पार्टी से, आपका बहुत बहुत स्वागत है। इसके साथ ही डॉक्टर गुलजार प्रधान जी मौजूद हैं, आप क्षेत्रीय महामंत्री हैं राष्ट्रीय लोकदल से, आपका बहुत बहुत स्वागत है। इसके साथ ही सत्तारूढ़ दल से हमारे साथ विवेक रस्तोगी जी मौजूद हैं, महानगर उपाध्यक्ष हैं बीजेपी से। अब सवाल निकला है तो सबसे पहले निकलकर आपके सामने ही आएगा, आप सत्ता की चाबी लेकर बैठे हुए हैं। ये बताइए कि ठीक है, साढ़े चार साल हो गए, बहुत कम वक्त बचा है, तीन चार पांच छह महीने आपके पास हैं कुल जमा। अब ये बताइए आपने क्या कुछ ऐसे काम किए हैं, इसी से शुरुआत करते हैं कि आपको पूर्ण विश्वास है कि आपकी सरकार फिर आ सकती है, क्या कुछ काम है? पॉइंटेड पांच।
देखिए, सबसे पहले तो भारतीय जनता पार्टी को कोई भी गलतफहमी नहीं है, सत्ता की चाबी जनता जनार्दन के हाथ में रहती है और उसी के पास है। और जहां तक आपने हमसे मुख्य काम पांच पूछे हैं, उसे आप उत्तर प्रदेश स्तर के बताए जाएं या महानगर मेरठ के स्तर के बताए जाएं।
आप मेरठ के स्तर से शुरुआत करते हुए राष्ट्रीय स्तर तक खत्म करिए।
देखिए, एक तो मेरठ में आईटी पार्क बन के तैयार है, उसका लोकार्पण होने जा रहा है मेरठ बाईपास पर। और केंद्र सरकार की मदद से और उत्तर प्रदेश सरकार के कुछ अंश के साथ मेडिकल कॉलेज में सुपर स्पेशलिटी ब्लॉक बन चुका है, वो भी अभी लोकार्पण की कतार में है, अभी उसका भी लोकार्पण हो जाएगा। यदि और थोड़ा ऊपर की बात करें या खिलाड़ियों में बात करें तो स्पोर्ट्स स्टेडियम, स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी की स्थापना मेरठ में होगी। साथ साथ बहुत दिनों से मांग थी जो हमारा हॉकी के प्रति भारत का जो नेशनल गेम था, उसके लिए astro turf Meerut sports stadium में लग करके तैयार हो गया है। यदि और उससे थोड़ा सा ऊपर चलें तो मेरठ के चारों ओर सड़कों का जाल बिछ चुका है।
ठीक है, ठीक है, आपके पांच हो गए पॉइंट, मैंने पांच पूछे थे, पांच पॉइंट हो गए। सड़कों का जाल बिछ चुका है। इसी के साथ एक सवाल के साथ यहां खत्म करूंगा कि गाजीपुर बॉर्डर जो है वहां से मुजफ्फरनगर जाती है सड़क, यहीं से होकर गुजरती होगी, किसान भी काफी गुजरते होंगे। क्या आपको लगता है कि आखिरी वक्त में चुनाव से जरा सा पहले आप गन्ना समर्थन मूल्य का अगर दाम बढ़ा देते हैं तो उससे कहीं ना कहीं जो आंच आ रही थी आपके ऊपर किसान आंदोलन की, वो कम हो पाएगी?
देखिए, यह एक छद्म किसान आंदोलन है, इसके पीछे अन्य राजनीतिक दल लगे हुए हैं।
किसान है
जो मूल,
कोई भी किसान नहीं, लाखों की संख्या में जो नजर आते कोई किसान नहीं है।
मैं ये नहीं कह रहा, मैं
फिर सरकार वार्ता किससे कर रही है अगर वो किसान नहीं है तो? आप कह रहे हैं कोई किसान नहीं है, छद्म किसान है।
ने किसान आंदोलन जो लोग चला रहे हैं उनके साथ ग्यारह दौर की बातचीत की है और इस समय जो किसान आंदोलन चल रहा है वह कुछ निजी लोगों के द्वारा चलाया जा रहा है, उसमें संपूर्ण किसान समाज प्रतिभाग नहीं कर रहा है।
ठीक है, ये बीजेपी ने कैसे डिफ्रेंशिएट करा कि ये किसान है, किसान नहीं है, अब ये सियासी लोग हैं, ये निजी लोग हैं, आपने ये कैसे परखा इस चीज को ये किसान नहीं, आपने कैसे परखा? कौन सा आपका वो पैमाना है?
मैं ये कब कह रहा हूं कि ये लोग किसान नहीं है।
अभी तो आपने बोला कि छद्म किसान है। ठीक है, चलिए समाजवादी पार्टी पर आते हैं। आप ये बताइए कि आप क्या कुछ करने वाले हैं, क्योंकि अभी तक कोई आपने ट्रम्प कार्ड नहीं खेला है, आखिरी मौके तक ऐसा कोई बड़ी खबर नहीं दी है जो चारों तरफ चर्चा का विषय बन गई हो। लेकिन हाँ, आपके जो चाचा जान है शिवपाल जी, वो जरूर कह रहे हैं कि 11 अक्टूबर तक का समय हमें पार्टी में ले लो, अगर नहीं लिया तो फिर हम अकेले लड़ेंगे। आपको नहीं लगता कि इससे नुकसान हो सकता है?
देखिए, उत्तर प्रदेश 2022 का चुनाव बहुत महत्वपूर्ण है। बहुत सारे मुद्दे हैं, किसने सड़कें बनाई, आईटी पार्क को किसने मंजूर करा, कौन फीता काट रहा है और फीता काटने में कौन लोग विश्व रिकॉर्ड बना रहे हैं, काम किसी का, फीता किसने काटा।
ये भी आप ही का काम था।
अभी आप सर चीजें, मैं उसको विषय पे जिम्मेदार लोग बहस का विषय नहीं बनाना चाहता। असल देश के सामने इंपॉर्टेंट विषय है तीनों काले कृषि बिल, जिसमें तीस रुपए किलो का सेब अभी शिमला से खरीदा गया, अभी चल रहा है, और ढाई सौ रुपये किलो माल में बिकता है। ये तीनों कृषि बिल कानून का परिणाम है। अभी मेरे रस्तोगी भाई हैं, जिस दिन व्यापारी तबाह होगा, जिस दिन वालमार्ट छोटे व्यापारी को बर्बाद करेगा, उसके कत्ल पे मैं भी चुप था, मेरे कत्ल पर आप भी चुप हो, मेरे कत्ल पर चुप होने वालों अगला नंबर आपका है। किसान बर्बाद होगा तो छोटा व्यापारी नहीं बचेगा, आज नहीं कल समझ में आ जाएगी। दूसरा सबसे महत्वपूर्ण विषय है, देश में पिछड़ों पिछड़ों का गीत गाने वाले देश के प्रधानमंत्री देश में जातिगत जनगणना नहीं करा रहे। बिहार के तमाम भाजपा के लोग भी आए, सब आए, और उत्तर प्रदेश में जातिगत जनगणना नहीं होगी तो पिछड़ा बड़ा आंदोलन करेंगे। जो जातिगत जनगणना, जातिगत जनगणना इसलिए जरूरी है कि देश के पंद्रह प्रतिशत लोगों ने पिचासी प्रतिशत लोगों का हक दबा रखा है, नौकरी दबा रखी है, व्यवसाय दबा रखा है।
आपको क्या समस्या है जातिगत जनगणना के लिए, ये बताइए आप। जो आपकी गणित है, जो आपकी पॉलिटिक्स है जी,
मेरा गणित नहीं, मैं, मैं, मैं अपनी, आपने मुझसे पूछा पूरी। दूसरा महत्वपूर्ण विषय यह है कि देश के एक परसेंट लोगों पे देश का सत्तर परसेंट पैसा है। सामाजिक समाजवादी व्यवस्था है, सोशलिस्ट डेमोक्रेसी है, यहाँ पर संविधान है, सबको बराबर का न्याय मिले, सबका साथ सबका विकास, खाली नारा नहीं होना चाहिए। कैसे इतना सब कुछ होने के बाद एक परसेंट लोग के पास देश की सत्तर परसेंट पूंजी है, देश के पंद्रह प्रतिशत लोग पिचासी प्रतिशत लोगों का अधिकार दबाए बैठे, कहाँ है सबका साथ सबका विकास?
आपके पास उतना ही पैसा है जितना अखिलेश यादव जी के पास है,
मेरे पास उससे भी ज्यादा है। आप अगर अखिलेश यादव जी का पैसा मानेंगे तो मेरे पास अखिलेश जी से ज्यादा है, क्योंकि हम सब एक समाजवादी परिवार हैं।
तो फिर ठीक है, ठीक है,
जो अखिलेश यादव जी का है वो हमारा है, जो हमारा है वो अखिलेश जी का है।
ठीक है, बहुत बढ़िया डिप्लोमेटिक खेल गए आप। चलिए आम आदमी पार्टी के पास आते हैं। ये बताइए, ठीक है, ये दोनों तो धुरंधर हैं, यहाँ पर कभी ये कभी वो कभी ये कभी वो खेल लेते हैं। आप नए हैं, दिल्ली का मॉडल लेकर कहाँ कहाँ घूमेंगे? गोवा घूम लिए, पंजाब घूम लिए, उत्तराखंड भी घूम रहे हैं, यहाँ भी आ गए हैं। कौन सा मॉडल है आपका? सिर्फ शिक्षा का होगा या बिजली का होगा? इन्हीं दोनों पर आप बात करने वाले हैं। फ्री की बात करेंगे, ये भी मुझे पता है, लेकिन ये बताइए कि फ्री का जो आपका चीज है, जो भी आपका नारा है, जो भी है मॉडल, ये कहाँ तक आपको लगता है कि यूपी में काम कर पाएगा? कहाँ दिल्ली दो करोड़, कहाँ यूपी तेईस करोड़, कैसे काम करेगा?
मैं आपका धन्यवाद करता हूं चैनल का कि आपने आम आदमी पार्टी को निमंत्रण दिया, उसका स्वागत करते हुए जिस बात को आपने शुरू किया मैं उसी को शुरू कर रहा हूं। जहां जहां आम आदमी पार्टी बढ़ रही है वहां भाजपा हो या कांग्रेस अपना मुख्यमंत्री बदल रही है। क्या ये बौखलाहट नहीं लगती है आपको? आपके चैनल के माध्यम से बता देना चाहता हूं
अच्छा, आपको लगता है कि आपकी वजह से मुख्यमंत्री बदले जा रहे हैं?
जी, सौ परसेंट नहीं एक सौ दस परसेंट कह रहा हूं। गुजरात में बदल दिया, उत्तराखंड में दो दो बार बदल दिया, पंजाब में बदल दिया। आम आदमी पार्टी तीनों प्रदेशों में पूर्ण भूमिका के साथ प्रदेश में सरकार बनाने जा रही है। इसी कारण से हमारी आम आदमी पार्टी पूरे प्रदेशों में नहीं पूरे देश में एक दिन केजरीवाल प्रधानमंत्री बनेंगे। दूसरी बात, मैं आपकी बिजली की बात करूं, जिस बात की बात हम डिजिटल इंडिया से करते हैं, डिजिटल इंडिया जिसमें मोबाइल चार्ज करने के लिए बिजली चाहिए, लैपटॉप चार्ज करने के लिए बिजली चाहिए, हमारा वाईफाई चलाने के लिए बिजली चाहिए, उस बिजली को आप मुफ्तखोरी बता देते हैं। मुफ्त नहीं है, वो हमारी एक जरूरत है। जिस तरह से प्रधानमंत्री जी तीन तीन महीने का राशन बांट रहे हैं, वो क्यों फ्री बांट रहे हैं? गरीबों के लिए बांट रहे हैं। बिजली गरीबों के लिए बांटी जाए जिनके घर में बिजली नहीं है। मैं ऐसे कई गांव बता सकता हूं जिन घरों में बिजली के कनेक्शन भाजपा सरकार में नहीं दिए जा रहे हैं, उन कनेक्शनों को देने के लिए एक एक लाख रुपए, पचास पचास हजार रुपए ट्रांसफार्मर के नाम से मांगे जा रहे हैं। एक वही मॉडल,
जाति का जा, जाति का गणित, सियासी गणित, ये कुछ समझते हैं आपकी नहीं समझते? आप 300 यूनिट मुफ्त बिजली समझते हैं, ये खेल कर जाएंगे आखिरी वक्त में।
जातिगत गणित कोई नहीं है। विकास का मुद्दा दिल्ली में सबने देखा, पहली बार सरकार बनाने के बाद उनचास दिन की सरकार केजरीवाल जी ने छोड़ दी, उसके बाद सड़सठ सीट छियानवे परसेंट पूरे हिंदुस्तान में पहली बार बनी, उसके बाद बासठ सीटें हम दिल्ली में जीत के आए। विकास का मॉडल दिया।
गोवा में कितनी जीते, पंजाब में कितनी जीते, गोवा में कितनी जीते,
पंजाब में बाईस सीटें जीते हम, गोवा में नहीं जीत पाए, अब की बार जीत जाएंगे, गोवा में सरकार बनाएंगे। आप
यूपी में अगर इस बार भी नहीं जीते तो अगली बार जीत जाएंगे।
नहीं, यूपी में इस बार ही जीतेंगे, शुरुआत करेंगे। जिस दिन भारतीय जनता पार्टी ने उन्नीस सौ अस्सी में शुरुआत की थी, मैं आपको एक बात बता देना, जिस दिन उन्नीस सौ अस्सी में भारतीय जनता पार्टी ने शुरुआत की थी, मात्र लोकसभा में दो सीटें अटल आडवाणी की आई थी।
आपको ऐसा नहीं लगता कि कम कम समय कम मिला है?
हमारी तो पहली बार दो हज़ार चौदह में, दो हज़ार चौदह में चार सीटें जीतकर हम पंजाब में आम आदमी पार्टी ने शुरुआत की थी।
जी बहुत बढ़िया। चलिए राष्ट्रीय लोकदल पे आते हैं। आपको ऐसा नहीं लगता, बुरा मत मानिएगा सबसे पहले तो, आपको ऐसा नहीं लगता है कि जो बड़ी पार्टियां हैं, जैसे ये समाजवादी पार्टी के भाई साहब हमारे साथ बैठे हुए हैं, आपको नहीं लगता कि ये आपका इस्तेमाल करते हैं आखिरी वक्त पर? क्योंकि इस वक्त किसान आंदोलन का जो मुद्दा है वो बड़ा मुद्दा है, ठीक है, सियासी मुद्दा है पूरा। ऐसे में आप जो हैं इनके लीडर बन के उभरे हुए हैं, लीडर हैं आप इनके, तो ऐसे में आपको नहीं लगता कि ये आपका फायदा उठाकर आपसे सब कुछ निकाल कर चूज कर जब चुनाव संपन्न हो जाएगा तब आपको अलग कर देंगे?
ये आप गलत कह रहे हैं कि हम इस्तेमाल करते हैं। हम एक पार्टी हैं, हम एक ताकत हैं और हम हैं किसान की ताकत, हम हैं किसान के साथ। हम हम चाहते हैं विकास, हम वाहवाही नहीं लूटते, हम धरती पर रह के काम करते हैं। क्योंकि अब से किसानों का हाल देख लीजिएगा, गाजी बॉर्डर पर कितना टाइम हो गया, नौ महीने से ऊपर हो गए, क्या उनकी सुनवाई हुई?
नहीं हुई ना। ये जिस कान से सुनते हैं ये सरकार इस कान से निकालती है। और
ठीक है, आपको नहीं लगता? अब तो सरकार ने खेल दिया, अब तो सरकार ट्रिक कर गई, आखिरी समय था, गन्ना समर्थन मूल्य बढ़ा दिया, किसान भी छोटा मोटा जो खुश है खुश है। अब वो लोग तो कह, ये तो कह रहे हैं, ये तो कह रहे हैं, बीजेपी वाले कह रहे हैं कि अब सिर्फ निजी लोग, राकेश टिकैत जी पर सीधे सीधे कह रहे हैं ये कि वही रह गए हैं, वही सियासत कर रहे हैं, वही चल रहा है, किसान तो दरअसल घर पहुंच गया।
बता रहा हूँ, पच्चीस रुपये बढ़ाकर ये किसानों को एक लॉलीपॉप से थमा दिया गया है।
ठीक है, तो फिर आप महाराष्ट्र में क्यों नहीं आंदोलन करते? वहां के पता है आपको गन्ना समर्थन मूल्य का दाम क्या है? आप केरला में क्यों नहीं करते, आंध्र प्रदेश में क्यों नहीं करते, कर्नाटका में क्यों नहीं करते, यूपी में ही क्यों कर रहे हैं? किसान तो फिर पूरे देश में है।
हम यूपी में कर रहे हैं, यूपी के बाहर अन्य प्रदेशों में भी जाकर करेंगे और लगातार हमारी पार्टी संघर्ष करी है, संघर्ष करती रहेगी।
कैसे संघर्ष कर रही है? सपा के साथ बैठ के मीटिंग कर रही है।
सपा सड़कों सड़कों उतर गठबंधन के साथ भी संघर्ष करेगी, हर जगह जाकर संघर्ष करेगी। ऐसा नहीं है कि हमारी पार्टी संघर्ष।
चलिए ठीक है, चलिए ठीक है, नेताओं का वर्जन हो गया एक एक, अब सीधे जनता पर भी आएंगे, जनता से भी सवाल लेंगे। अगर किसी का कोई सवाल हो अपने नेताओं के लिए तो वो उंगली उठा सकता है। ठीक है, चलिए ठीक है, जनता से बात करेंगे, थोड़ी देर में आएंगे। अब आप पर ही आ जाते हैं अब्बास साहब। अब्बास साहब ये बताइए कि आपने वैक्सीन लगवाई या नहीं लगवाई, या फिर आपने कौन सी वैक्सीन लगवाई है, बीजेपी वाली लगवाई या सरकार वाली लगाई?
देखिए,
नहीं, सीधे सवाल का जवाब दे दीजिए एक एक वर्ड में, आपने सरकार की वैक्सीन लगवाई या बीजेपी की वैक्सीन लगवाई?
सीधा ही जवाब मैं जवाब मैं आप अपने एजेंडे पे हैं, मैं अपने एजेंडे पे हूं, तो मैं आपके कहने से नहीं कहूँ, जो मुझे जवाब देना मैं वो दूंगा। एक अजब तमाशा है, जगह जगह बोर्ड लिखे हैं, गरीब को मुफ्त राशन, गरीब को मुफ्त वैक्सीन।
ठीक है, जब लैपटॉप खोलते हैं, जब समाजवादी पार्टी का लैपटॉप खोलते हैं तो उसमें भी सबसे पहले आता है कि हाँ समाजवादी पार्टी का लैपटॉप।
सुनिए, किस गरीब की बात कर रहे हैं? जो सबसे गरीब होगा उस पर एक स्कूटर होगा, वो एक महीने में सौ रुपये लीटर से तीन हजार रुपये का तेल लेगा, जिसमें से अट्ठारह सौ रुपये वो सरकार को टैक्स देता है। वो स्टेक होल्डर है, भिखारी नहीं है। आप उसे दो सौ रुपये का गेहूं देके, आप चार सौ रुपये की वैक्सीन देके मजाक न उड़ाइए। हर आदमी टैक्स दे रहा है, वो इस देश का स्टेक होल्डर है। आप आठ हजार करोड़ का उस गरीब की जनता के टैक्स से पैसे लगाते हैं तो आप राजा और वो कहलाएंगे। और उसे बार बार क्या कहना चाहते हैं? मुफ्त मुफ्त कहते भाई आपका था आपको दे दिया, मुफ्त का क्या मतलब? ये भिखारी है। देश की जनता को भिखारी समझकर भिखारियों की तरह व्यवहार करने वाले इस देश में दोबारा सत्ता में नहीं आएंगे। और अभी आपने कहा कि उपयोग क्या उपयोग होता, चौधरी चरण सिंह समाजवादी मूल्यों की विचारधारा के मसीहा थे, मुलायम सिंह जी उनके दत्तक पुत्र हैं, चौधरी अजीत सिंह उनके पुत्र थे, दोनों में राजनीतिक विरासत है। भाजपा ने लड़ाने की कोशिश करी, आज वो परिवार फिर एक है। हमारा पूर्व परिवार लोकदल का और समाजवादी पार्टी का एक परिवार है और एक ही समस्या है हमारी। हमारी
मैंने आपसे मैंने आपसे मैंने मैंने आपसे रामायण की बात की, आप महाभारत पे पहुंच गए।
नहीं नहीं, मैं उसी जी साहब वैक्सीन की बात आप कर रहे हैं, वैक्सीन सबको लगवानी चाहिए, ये राष्ट्र की बात है, ये किसी व्यक्ति विशेष का मसला नहीं है।
मैं आपसे वैक्सीन पूछ रहा हूँ, वैक्सीन लगवाई?
सब जी हमने भी लगवाई वैक्सीन,
ठीक है, आप आपने वैक्सीन लगवाई? ठीक है, अब मैं बस ये पूछ रहा हूँ, आपने बीजेपी की वैक्सीन लगवाई कि सरकार की वैक्सीन लगवाई?
देश के पैसों की लगी है वैक्सीन भाई, बीजेपी का किसी का, मेरे बाप की नहीं है, देश के लोगों का पैसा है।
ठीक है, तो जब अखिलेश, तो ठीक है ठीक है ठीक है, तो जब राष्ट्रीय अध्यक्ष समाजवादी पार्टी के अखिलेश यादव जी ने कहा था पहली दफा कि ये बीजेपी की वैक्सीन है, तो क्या आपने पत्र लिखकर उनको बताया था कि ये देश की वैक्सीन है?
पत्र लिखकर नहीं, मैंने दस डिबेट चैनलों पर कहा था, जब लोग कहते कि मोदी जी की वैक्सीन, तो अखिलेश जी ने कहा मोदी जी की वैक्सीन नहीं है, देश की वैक्सीन है।
नहीं, उन्होंने उन्होंने पहले कहा था बीजेपी की वैक्सीन है। मैं आपसे पूछ रहा हूं, मैं कुछ गलत पूछ रहा हूं? मैं पूछ रहा हूं कि जब पहले अखिलेश यादव जी ने कहा कि ये बीजेपी की वैक्सीन है, तब अखिलेश यादव जी ने कहा कि यह बीजेपी की वैक्सीन है, तो आपने क्या उनको पत्र लिखकर यह बात बताई कि नहीं माननीय ये देश के लोगों की वैक्सीन है?
भाई साहब मैं कैसे बताऊं, जब लोग अट्टास मार के कह रहे फला की वैक्सीन है, अरे देश की वैक्सीन है, सब लगवाएंगे।
आप अखिलेश यादव जी की बात करें, वो अट्ठाईस मार के बोले थे ऐसे,
नहीं, अट्टास मार के अखिलेश जी ने उसका खंडन करा और कहा कि गरीबों का मजाक ना उड़ाइए, आप इस देश के सेवक हैं, आप इस देश के डिक्टेटर ना बनिए। डिक्टेटरों की डिक्टेटरों की कोई
आपको नहीं लगता आप फंस गए? आप ये बताइए कि बीजेपी की वैक्सीन थी, ठीक है बीजेपी की वैक्सीन थी, आपने वो लगवाई या सरकार की वैक्सीन थी वो लगवाई?
अरे भाई
अखिलेश यादव जी ने यू टर्न लिया था, आपने बाद में लगवाई या पहले लगवाई?
जी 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 सुनिए, वैक्सीन देश की है, मैं फिर कह रहा हूं, एक मामूली आदमी सौ रुपए टैक्स देता है तो साठ रुपए सरकार को टैक्स दे रहा है, चालीस रुपए का तेल का मूल्य है।
तो अखिलेश यादव जी अखिलेश यादव जी पहले गलत कह रहे थे।
स्टेक होल्डर है, मैं ही नहीं,
आपको जब इतनी आपको जब आपको जब ठीक है ठीक है
और इस देश का मालिक है, मालिकों को फकीर ना बताइए।
ठीक है, आपको जब इतनी जानकारी थी तो आपने अखिलेश यादव जी से आपने अखिलेश यादव जी से ये बात क्यों नहीं बोली?
इस देश का हर आदमी मालिक है, इस देश का हर आदमी मालिक है, स्टेक होल्डर है। मालिक हम लोग जनप्रतिनिधि हैं, जो राजनीतिक दल है वो सेवक हैं। ये भिखारियों की तरह उसका प्रचार करना कि मुफ्त वैक्सीन, मुफ्त राशन, मुफ्त चूल्हा, अरे आपने इनके पैसों से आठ हजार करोड़ का जहाज बाइडन की टक्कर पर बना लिया।
आपने लैपटॉप क्या दिया था? मुफ्त दिया था, कैसे दिया था?
हमने लैपटॉप डिजिटल इंडिया बनाने को दिया था, किसने कहा कि हम मुफ्त दे रहे हैं? आपने कह लिया, हमने पढ़ने वाले इंटर पास छात्राओं को दिया, कहीं कोई मुफ्त और उसका पैसे
ठीक है, राशन इन्होंने खाने के लिए दिया है, ये सिलेंडर दे रहा है तो सिलेंडर किसी कार के लिए दे रहे होंगे।
नहीं, मुफ्त ये लिखे मुफ्त, मुफ्त क्यों लिखा जाता है?
मुफ्त तो आम आदमी पार्टी लिखती है मुफ्त।
जाता है? आम आदमी ने कहा देंगे, मुफ्त की बात नहीं कर रहे वो, कहीं मुफ्त मुफ्त नहीं कहा जा रहा।
आप इनके साथ भी हैं,
किनके? हम हर उस आदमी के साथ हैं जो देश के हित के लिए, देश के संविधान बचाने के लिए और उन
देख लिया, नरम रुख है आपकी तरफ, आपकी तरफ नरम रुख है, अंदर खाने बातचीत चल रही है।
जो विकास की बात करेगा, जो देश के उद्धार की बात करेगा, उसकी तरफ हर आदमी का नरम रुख होगा, आपका भी होगा, ऐसा नहीं है कि इनका ही होगा।
कौन कौन से विकास का आपको लगता है कि इन्होंने विकास किया जिसकी तरफ आपका नरम रुख हो सकता है?
सड़कों के जाल जिसकी बात आज भारतीय जनता पार्टी कर रही है, सड़कों के जाल जिसकी बात आप फीते तीन तीन बार कट रहे हैं। मैं अपने क्षेत्र की बात बता रहा हूं, माधवपुरम की, पहले लोकार्पण फिर उद्घाटन, ये परंपरा है, मान लिया, लेकिन ऐसा नहीं है कि सड़क बनने के बाद ही लोकार्पण हो और सड़क बनने के बाद ही उद्घाटन हो।
ठीक है, आप उत्तर प्रदेश में तो आज आ गए हैं, लेकिन आपके ऊपर बार बार आरोप लगते हैं कि आप विज्ञापन का बड़ा खेल करते हैं। उत्तर प्रदेश की सड़कों पर आपके विज्ञापन कब से देखने को मिलने वाले हैं? क्योंकि आप विज्ञापन के बहुत बड़े वो माने जाते हैं, पोस्टर।
विज्ञापन का खेल तो आप दिल्ली में जाके देखिए।
वही तो देख वही तो देख के बता रहा हूं, वही देखकर तो बता रहा हूं। हर अखबार में आप हैं, हर टीवी चैनल पर आप हैं, सड़कों पर आप हैं।
उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री दिल्ली में लगा रहे हैं, होर्डिंग वार चला रहे हैं, बैनर वार चला रहे हैं, पोस्टर वार चला रहे हैं कि उत्तर प्रदेश नंबर वन है। मैं दिखाना चाहता हूं आपको उत्तर प्रदेश, इसी विधानसभा से शुरू कीजिए आप, माधवपुरम नरकपुरम, आज तीन तीन सभासद होने के बाद यहाँ नरकपुरम बना हुआ है।
जी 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 जी।
मैं अपने आप पार्टी के साथियों से कह रहा हूं कि वो दिल्ली की जो वार है वो आपसे हमसे नहीं है, दिल्ली वालों से है। जब 200 इस्तीफे संतोष जी के पास गए, उत्तर प्रदेश ही बदलना तो यहाँ भी जा रहा था, तो वो ही दिखाया था नंबर वन हमें, तुम नहीं।
ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। ये बताइए, आपको नहीं लग रहा आप अलग थलग पड़ गए? ये तो तीनों लोग एक साथ हो लिए, गले मिल लिए हैं, आप शांति से आप बैठे, क्या कर देंगे, पलटी दे देंगे तो ऐसे?
मैंने आपसे अभी निवेदन किया था, आपने किसान आंदोलन की बात की थी,
नहीं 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 नहीं, देखिए बात समझिए, बात समझिए, तीनों लोग जो हैं हर मामले पर आपको पलट रहे हैं, आप फंस जाएंगे ऐसे।
मैं वहीं आ रहा हूं कि ये एक तो जो जनता जनार्दन जिससे आपने इस डिबेट को प्रारंभ किया था, उसको मुफ्त की बात कह करके भिखारी कह के संबोधित कर रहे हैं, जबकि हम कहते हैं जो कुछ है जनता जनार्दन है, नंबर एक।
फिर आपने क्यों कहा कि ये वैक्सीन मुफ्त की है? क्या मतलब है वैक्सीन मुफ्त की है? आपने पोस्टर क्यों लगवाए वैक्सीन मुफ्त की है? आपने वैक्सीन के बाद कार्ड क्यों बांटे जिसमें प्रधानमंत्री मोदी थे और साथ में नीचे लिख दिया बहुत बहुत शुक्रिया प्रधानमंत्री जी हमें मुफ्त में वैक्सीन लगाने के लिए? क्यों किया भाई?
मैंने ये मुफ्त शब्द पे बात नहीं की है, मैंने जनता जनार्दन की बात की है, जिसे ये कह रहे हैं भिखारी नहीं, जनता जनार्दन है, उसका अर्थ यह है कि वो फ्री लग रही है। सब जनता का पैसा, किसी भी योजना का नाम किसी व्यक्ति विशेष पे नहीं होता, या तो प्रधानमंत्री के नाम से योजना है वो एक दायित्व है, या मुख्यमंत्री के नाम से योजना है। और जहां तक मुफ्त की बात है तो इनकी योजना का नाम था मुफ्त लैपटॉप योजना। वो मुफ्त कोई आईटी बनाने के लिए इन्होंने नहीं दिया था, उसका एक बहुत बड़ा घोटाला आरटीआई में है। चौदह लाख इक्यासी हजार एक सौ अट्ठारह लैपटॉप खरीदे गए, छह लाख ग्यारह हजार सात सौ चौरानवे लैपटॉप का वितरण हुआ, आठ लाख उनहत्तर हजार तीन सौ चौबीस लैपटॉप आज तक नहीं पता कहाँ है। और
ठीक है, आपने जेल में क्यों नहीं डाल दिया? सरकार आपकी, सरकार आपकी, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, नहीं ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। भैया इन्होंने आंकड़ों की ऐसी तस्वीर पेश कर दी कि जिसको देखकर अगर मैं दरोगा होता तो तुरंत जाकर गिरफ्तारी करने लगता। आप ये बताइए, ये बताइए, आपने आंकड़े दिखा दिए, आपने आंकड़े दिखा दिए, आपने गिरफ्तार क्यों नहीं किया? सरकार आपकी, आपको जब जब आपको पूर्ण रूप से, पूर्ण रूप से पता है कि इतना इतना घोटाला हो गया, इतना बड़ा घोटाला हो गया, आपने क्यों नहीं भैया हमें देते, हम अपने चैनल पे चलवाते, आपने क्यों नहीं बताया, क्यों नहीं गिरफ्तार किया उन्हें?
आप सुनिए, अभी उसकी जांच चल रही है। ये आरटीआई में खुलासा हुआ था दो हज़ार सत्रह से पहले, उसी समय आरटीआई लग गई थी जब इनकी सरकार थी। ग्यारह सौ तिहत्तर करोड़ का घोटाला है वो, जिसकी जांच चल रही है, लगभग फाइनल स्टेज में है।
जांच पर तो आप पर भी कई दफा की चल रही है, जांच की बात छोड़िए। जी जी
इसलिए नहीं कराई गई क्योंकि बीजेपी कहती है कि हम युवाओं के साथ हैं, वो सारे युवा रुष्ट हो जाते हैं और इनकी सरकार कैसे बनती, इसलिए
ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, जांच भी हो जाएगी, सब कुछ हो जाएगा, ठीक है। जनता पर भी आएंगे, जनता के अगर कोई सवालात होंगे तो वो अपने पूछ सकते हैं। जी बताइए।
मैं आपके चैनल के माध्यम से जानना चाहता हूं, जब सपा सरकार ने इतने अच्छे काम किए तो 2017 में यहाँ की आम जनता ने उन्हें क्यों नकार दिया, उन्हें दोबारा क्यों नहीं बनाया?
जी बिल्कुल ठीक है, आपने इतने बढ़िया बढ़िया काम किए, स्वर्णिम विकास कर दिया, उत्तर प्रदेश को आपने टोक्यो बना दिया, तो फिर आपको जनता ने क्यों दोबारा नहीं चुना?
देखिए, चुनाव होता है चुनावी बिसात पर, चुनावी बिसात तो बिछी नहीं, मुस्लिम की बिसात बिछा दी गई।
कैसे बिखर गई आपकी? अच्छा, आपकी यादव और मुस्लिम वाली बिसात तोड़ दी गई।
सुन लीजिए मेरी बात, देखो ऐसे मत कीजिए, आपसे सवाल है,
आप नाराज बड़ी जल्दी हो जाते हैं, मैं सवाल नहीं करूंगा, आप ये भाषण देने का मंच नहीं है।
सवाल का जवाब पूरा। चुनाव होता है बिसात पर,
तो वही मैं पूछ रहा हूं, आप विसात की बात कर रहे हैं, आपका आपका जो मुस्लिम यादव मुस्लिम यादव गणित था वो बिगड़ गया था।
मुस्लिम यादव का मतलब है सारा पिछड़ा हमारे साथ है, मुस्लिम यादव के यादव पिछड़े।
ठीक है, तो जब आपकी सरकार थी, जब आपकी सरकार थी तब थानों में 80% एसएचओ यादव क्यों थे?
अगर आप एक जनपद का 80% आंकड़ा दिखा दें, लिस्ट दिखा दें, मैं राजनीति से आज इस्तीफा दे दूंगा। झूठ कुछ
अरे नहीं, ये देखिए, ये देखिए, गली देखिए होता क्या है, होता क्या है, गली नुक्कड़ की चाय की बहसें होती है, गली नुक्कड़ चाय की बहसें होती है, वहां पर होता है कि ये करके दिखा दो मैं इस्तीफा दे दूंगा, ये इस्तीफा दे दूंगा।
मैं आज ये कहूं कि आज 90% थानों में जो है वो सिर्फ रस्तोगी जी के रिश्तेदार लगे हुए हैं, तो मुझे बताना तो पड़ेगा रस्तोगी जी के रिश्तेदार है नहीं है, कहने से हो जाएगा।
मैं आंकड़ों की बात कर रहा हूं,
आंकड़ा बताओ ना, कहाँ है, कौन सा आंकड़ा, एनसीआरबी का हटा।
आपके मोबाइल फोन में आंकड़ा है, आप थोड़ी देर लगेगी, आप देख सकते हैं।
देखिए, झूठ का प्रचार मत कीजिए। झूठ का काम जो जिस तरह से भाजपा करती ना, भाजपा का अभी भैया बोले नहीं थोड़ी देर, समाजवादी पार्टी तो गुंडों की पार्टी, एक इतना प्रचार जैसे एडवर्टीजमेंट होती ना कंपनी, ठंडा बोले तो कोका कोला, सुनिए, ठंडा बोले कोका कोला, पेस्ट मांगो तो कोलगेट, एक बार को इतनी बार झूठ बोलो, बार बार झूठ बोलो, सुबह शाम झूठ बोलो कि जब वो चीज आए तो उसका सीधे में उस प्रोडक्ट के नाम की जगह।
नहीं है गुंडो, आप नहीं है गुंडों के पर। ठीक है, ठीक है, ठीक है, समझ गया मैं आपकी बात, आपकी बात मुझे मिल गई। ये बताइए, मैं इस बात पे जा नहीं रहा था, आपने बोली है ये बात, इसलिए इस पर सवाल कायम कर रहा हूं। उन्होंने, आपने कहा कि वो हमको कह रहे हैं कि गुंडों की पार्टी है, आपने कहा ऐसा नहीं है। अब ये बताइए कि मैं जिन जिन का नाम लूंगा आप बताते रहिएगा कि इनको आप माफिया मानते हैं या नहीं। ब्रजेश ठाकुर को माफिया मानते हैं?
ब्रजेश ठाकुर पूर्वांचल का एक तरीका है। भारत
नहीं, तरीका नहीं, माफिया मानते हैं हाँ या ना होता है, हाँ ना ना होता है।
अरे हाँ ना का क्या मतलब है? अब मैं आपसे कहूं कि आप बताओ कि चोरी करना बंद कर दी, आप हाँ में दोगे जवाब या ना में दोगे? जिस चीज से कोई है नहीं वो कैसे जवाब दे दोगे आप? जो चीज नहीं है उसका आप कैसे जवाब, क्योंकि ना आप चोर थे ना आपने चोरी करनी बंद करी, तो इसलिए ऐसी चीजों का कोई जवाब नहीं होता, ना हाँ में जवाब होता ना ना में जवाब होता। देखिए, राजनीति में भारतीय जनता
मुख्तार अंसारी को माफिया मानते हैं हाँ या ना?
बिल्कुल राजनीतिक परिवार से है और उनकी राजनीतिक दुश्मनियां हैं। मुख्तार अंसारी हमारे दल का नहीं है, मुख्तार अंसारी बसपा का है। आप वहां पूछिए, मैं इतना पूछना चाहता हूं, पचपन विधायक जो भारतीय
मुख्तार अंसारी के भाई किसके दल के हैं? ठीक है, ठीक है, ठीक है, देखिए आप बातें पलट रहे हैं, देखिए आप बातें पलट रहे हैं। जनता, जनता से अगर मैं पूछूंगा तो शायद थोड़ी क्लैरिटी मिल जाए, किसी से भी पूछ लेता हूं। ये बताइए, मुख्तार अंसारी को आप समझते हैं, वो आप क्या मानते हैं, माफिया मानते हैं हाँ या ना?
मैं उसे सौ प्रतिशत माफिया मानता हूँ।
ठीक है, मैं किसी से ही पूछ लूंगा, ठीक है, किसी से ही पूछ सकता हूं।
उनके तमाम केसेस चल रहे हैं, उनको माफिया घोषित किया जा चुका है, ठीक है, वो माफिया हैं, अपराधी हैं, ठीक है, वो अपराधी हैं, आप उनको माफिया मानते हैं हाँ या ना?
मैं कितने केस?
कुलदीप सेंगर को आप अपराधी मानते हैं हाँ या ना?
हाँ, किस मुकदमे किसी मुख्यमंत्री पे है हीनियस क्राइम, उसे आप क्या मानेंगे?
मुख्तार अंसारी को नहीं मानते?
देवता? दे, वो अगर किसी
आजम खान साहब क्या है?
आरती आजम खान महान शिक्षाविद जिसने कुंभ का मेला कराया,
ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए कितने
महान शिक्षाविद जिसे कुंभ का मेला कराने में देश के साधु संतों ने गौदान की, इतना बड़ा व्यक्तित्व।
मुख्तार अंसारी कौन है महान?
मुख्तार अंसारी बसपा से हैं, आप ये सवाल वहां से
उनके भाई कौन है?
जो भाई है मेरे दल से है तो साफ सुथरा आदमी है, कोई दिक्कत नहीं है।
उनके भाई आपके दल से हैं, आप बताइए। अच्छा, आपके दल में, अच्छा तो समाजवादी पार्टी में आकर साफ सुथरे हो जाते, ये है।
अंसारी पे आप बताओ ना कितने मुकदमे दर्ज हैं, आप बताइए, आप बताओ ना।
तो उनके भाई को फिर पार्टी से निकाला क्यों था? पार्टी भाई को पार्टी से क्यों निकाला था?
भाई का क्या मतलब है इसमें? भाई कौन से भाई को वो छोड़ के गए थे, हमने किसी को नहीं निकाला था। और राजनीति में लोग आते हैं
अभी तक तो ये बातें चलती थी कि अखिलेश यादव जी ने निकाला, अखिलेश यादव ने निकाला कि माफियाओं को नहीं रखना। आपने कहा निकाला, आप कह रहे नहीं निकाला।
भाई, इतनी इतनी अर्जेंसी मत पूछो, मैं पूछना चाहता हूँ।
आप फंस रहे हैं, आपको लग रहा है आप फंस रहे हैं।
अरे फंसने को सजा थोड़ी हो जाएगी, कोई सजा थोड़ी हो जाएगी, चैनल है आपका, आप कौन सा फंसने में, कौन सा आदमी जेल में चला जाएगा इसमें?
ठीक है, आपने पहले बोला कि नहीं निकाला, वो खुद गए, फिर आप कह रहे हैं कि निकाला।
मेरा कहना साफ है कि भारतीय जनता पार्टी पे कौन सी पवित्र पावनी गंगा है कि हर अपराध,
आप अपनी बात करिए ना, अपनी बात करिए ना, आप अपनी बात करिए। मुख्तार अंसारी को क्यों निकाला जब वो बढ़िया आदमी थे, क्यों निकाला?
बिल्कुल भारतीय जनता पार्टी पे कौन सा ऐसा फार्मूला है जो जो भी जाता है पवन पवित्र गंगा में महान हो जाता है। सेंगर हो, स्वामी चिन्मयानंद हो, साक्षी महाराज हो, अड़तीस मुकदमे वाले मुख्यमंत्री हो, इनके मुकदमे सत्तर से ज्यादा विधायक ऐसे हैं जिन पे पंद्रह पंद्रह बीस बीस मुकदमे हो, वो कैसे पवित्र पावनी हो जाते हैं?
आपकी पार्टी में आके सब चोला ओढ़ के बढ़िया हो जाते हैं।
हमारे में नहीं, भारतीय जनता पार्टी, भारतीय जनता पार्टी पे कौन सा फार्मूला है कि लोग उनके दल में जाते हैं और पवित्र हो जाते हैं?
ठीक है, चलिए बात करेंगे कि वो तो कह रहा है कि भैया आपकी पार्टी में जो लोग आते हैं वो पवित्र हो जाते हैं, पहले उनकी पार्टी का गुणगान कर दीजिए थोड़ा सा।
देखिए, उनकी पार्टी के विषय में सर्वविदित है। आपने उनसे सवाल किया, उन्होंने जवाब दिया। आप बताइए उन पर कितने मुकदमे थे। अब इनका ये सवाल है सत्तर विधायकों पर इतने मुकदमे, उन विधायकों के नाम, उन मुकदमों की लिस्ट इन्हीं से पूछ लीजिए।
नहीं, नहीं, वो तो ठीक है, वो तो कह रहे हैं कि आपकी पार्टी में आकर वो तो गंगा नहा लेते हैं, बढ़िया हो जाते हैं, पवित्र हो जाते हैं, उसका क्या है?
भारतीय जनता पार्टी को पूरा हिंदुस्तान जानता है, पूरा समाज जानता है, पूरा वर्ग जानता है।
ऐसा आपको लगता है?
जनता पार्टी किसी भी आपराधिक छवि के व्यक्ति को ना तो टिकट देती है, ना ही उसको आश्रय देती है।
तो आपकी पार्टी के लोग आपराधिक काम क्यों कर देते हैं कभी कदार?
कभी कदा क्या विषय हो सकता है आप बताइए, हमारी दृष्टि में तो किसी ने नहीं किया।
किसी ने नहीं किया। एक मसला भी चल रहा है, बहुत बड़ा है, आपको शायद ना पता हो, क्योंकि आपराधिक जब सत्ता में होती हैं जो पार्टियां, वो अपनी अपने उनको अपराध दिखता नहीं, उनको पड़ोस में अपराध दिखता है, जहां चुनाव वहां अपराध दिखता है। ठीक है, गोरखपुर में जो मनीष गुप्ता की हत्या हुई है, ये एक बड़ा मुद्दा बनता जा रहा है, आपको पता है, बड़ा मुद्दा हो चुका है। तो ऐसे में ये सवाल है, ये जनता से बहुत गंभीर चीज है, ये गंभीर बात है जो चर्चा करनी बहुत जरूरी है।
कि ऐसा नहीं लगता कि मनीष गुप्ता की जो हत्या हुई, मैं उसको हत्या बोलूंगा, मनीष गुप्ता की जो हत्या हुई उसमें जो छह पुलिस वाले थे उसको आप ही की सरकार में आप ही का प्रशासन जो है बचाने की लगातार कोशिश करता गया। कितनी बेहुदगी वाली बात है कि एक एसपी लेवल, एसएसपी आदमी, एसएसपी लेवल की रैंक का आदमी जो है, आईएएस अधिकारी बड़ा, आईपीएस अधिकारी बड़ा, वो वहां पर बैठ के कहते हैं कि नहीं भैया वहां पर तो वो गिर गए थे, हादसा हुआ था, और बाद में फिर उन्हीं को कहना पड़ता है कि नहीं भाई छह पुलिस वालों पर हमने मुकदमा दर्ज कर लिया है। तो आपको नहीं लगता कितनी बड़ी गलत चीज है ये?
जिन अधिकारियों ने ऐसा किया उनके खिलाफ कार्रवाई हुई है और मुख्यमंत्री
कार्रवाई से मतलब नहीं है, पहले तो आप बचाने की कोशिश करते रहे ना।
हमने नहीं बचाया। आपने अभी बताया कि अधिकारियों ने वर्जन दिया, उसके बाद सरकार ने उसमें दूध का दूध पानी का पानी किया है, सब सस्पेंड किए हैं और उनकी पत्नी को ओएसडी की नौकरी भी दी है।
ठीक है, एक और चीज है जो बात कर लेनी चाहिए, जिसको बात करने के लिए, क्योंकि यहाँ पे बीजेपी के भी बैठे हुए हैं, समाजवादी पार्टी के भी हमारे साथी हमारे साथ हैं। एक और चीज है, एनकाउंटर को लेकर ही अपनी वाहवाही करते रहते हैं, अपनी पीठ थपथपाते रहते हैं। मेरा निजी तौर पर यह मानना है कि एनकाउंटरों की जो झड़ी और एनकाउंटरों को जो इतना ज्यादा वो किया गया है कि एनकाउंटर अच्छी चीज है, उसको पॉजिटिव बना दिया गया है, इसका ही परिणाम है कि मनीष गुप्ता की हत्या हो गई।
विवेक तिवारी से शुरू होकर मनीष गुप्ता, मनीष गुप्ता खाली पुलिस का उत्पीड़न नहीं है। आप सब लोग जानते होंगे, चौराहे पे देखते होंगे कि जो ट्रैफिक सिपाही हैं, जहां उसने गाजियाबाद या अन्य जनपदों की गाड़ी दी, एकदम कूद के आते हैं। यही वहां एक रैकेट चल रहा था, वो रात को निकलते थे और जिन होटलों पे बाहर के व्यापारियों की गाड़ी होती थी, क्योंकि वहाँ लेन देन का बिजनेस होता था, तो वो जाके उनको चेक करते थे। अब हर आदमी तो नंबर एक का पैसा है, दो चार लाख बिना उसके भी रखता था, तो वो उनसे लूट किया करते थे। बाकायदा रैकेट खुल के आ जाएगा सीबीआई की जांच में कि बाकायदा वो रैकेट था जांच के नाम पे कि वो जाते थे व्यापारियों पे पैसा दस पांच लाख होता था, बताओ इसका हिसाब दो, इनकम टैक्स का हिसाब दो, इसका तो डरा धमका। यही तो उसने व्यापारी ने पूछ लिया कि भाई मैं क्या आतंकवादी हूँ जो फिर उस पर लट बजाया है, जो उस पर चोटों के निशान है। मैं फिर समझा रहा हूँ, रस्तोगी जी गुप्ता जी यूं ही नहीं मर गए। पार्टी में आस्था हो सकती है, लेकिन व्यवस्था देखिए कहाँ जा रही है।
चलिए ठीक है, व्यवस्था देखिए कहाँ जा रही है, सबके अपने अपने तर्क हैं। आप कह रहे हैं कि सब चंगासी, आप कह रहे हैं कि सब भैया गर्त में चला गया। ठीक है, आम आदमी पार्टी के वरिष्ठ नेता हैं, आप अपना थोड़ा सा परिचय बता दीजिएगा पद के साथ।
जिलाध्यक्ष आम आदमी पार्टी मेरठ अंकुश चौधरी।
ठीक है, अब ये बताइए आप, आपसे तो सबसे प्रारंभिक सवाल यही बनता है कि बिल्कुल इंट्रोडक्शन फेज में है आप, आप आए हैं, जनता के सामने खड़े हैं, अपना परिचय दे रहे हैं, आपके पास क्या कुछ है कहने के लिए, बताने के लिए, सुनने के लिए और बोलने के लिए?
देखिए, जितने भी राजनीतिक दल के लोग यहाँ बैठे हैं, सारा के सारा ना सत्ता की मलाई इन लोगों ने खाई है। उत्तर प्रदेश हो या देश हो, ये सारे के सारे एक ही थाली के चट्टे बट्टे हैं। दिल्ली का अरविंद केजरीवाल का मॉडल हम लोग लेके जनता के बीच में जा रहे हैं। दिल्ली में 200 यूनिट बिजली फ्री थी, उत्तर प्रदेश में 300 यूनिट बिजली फ्री देने की हम बात करते हैं। गन्ना किसान का 24 घंटे में भुगतान की बात करते हैं। इस देश के अंदर आज आप देखिए, आज़ादी के 75 साल बाद देश का किसान अन्नदाता सड़कों पे बैठा है। 600 से ज़्यादा किसानों ने अपनी शहादत दे दी और इस देश के जो प्रधान हैं उनकी आंखों में शर्म नहीं है।
ठीक है, आपसे देखिए अब सवाल बनता है। सवाल ये है कि देखिए दिल्ली की बात करें और उत्तर प्रदेश की बात करें, ज्योग्राफिकल लेवल पे देखें, पॉपुलेशन लेवल पे देखें, कहीं भी नहीं ठहरता। वहाँ 2 करोड़, यहाँ 23 करोड़, वो अलग मसला हो गया। तो वहाँ पर अगर आप 200 यूनिट मुफ्त बिजली की बात करते हैं, ठीक है, यहाँ पर आप 300 यूनिट मुफ्त बिजली कैसे देंगे, पहली चीज। दूसरी चीज, आप कहते हैं कि शिक्षा का जो बजट है वो 25% कर देंगे, कैसे करेंगे इसको भी बताइए। और तीसरी बात कि सिर्फ कहने से नहीं होता, करना भी तो पड़ता है। यहाँ अपराध एक बहुत बड़ी समस्या है। उत्तर प्रदेश में अपराध को कैसे काबू करेंगे, कैसे कंट्रोल करेंगे, क्योंकि दिल्ली में आपके पास इसका कोई उदाहरण नहीं है, तो यहां पर कैसे कंट्रोल करेंगे? और साथ ही साथ जो आप 25% बजट की बात कर रहे हैं शिक्षा में, वो कैसे देंगे? और इसके साथ 2 करोड़ और 23 करोड़, बड़ा फर्क है, 300 यूनिट मुफ्त बिजली कैसे देंगे?
बहुत अच्छा सवाल है और मैं बिल्कुल आपको इस आश्वासन और पूरी आंकड़ों के साथ में इसको बताऊंगा। दिल्ली की लगभग जनसंख्या 2 करोड़, दिल्ली का बजट 60,000 करोड़। दिल्ली में 200 यूनिट बिजली हम फ्री देते हैं, एक सिंगल यूनिट बिजली दिल्ली में बनती नहीं है। उत्तर प्रदेश का बजट 5.5 लाख करोड़ का, यूपी में बिजली बनती भी है, बिजली खरीदता भी और यूपी बिजली बेचता भी है। सिर्फ और सिर्फ ये हो क्यों नहीं पाता? क्योंकि जो सरकारें हैं जब हजारों करोड़ रुपए बिजली कंपनियों से लेंगे तो इस जनता को महंगी बिजली खरीदने पड़ेगा। इसका एक छोटा सा उदाहरण और सुन लीजिए। बराबर का प्रदेश है हरियाणा, 35 रुपये हॉर्स पावर वहाँ पे बिजली है। ये उत्तर प्रदेश है, वहाँ भी भाजपा की सरकार, यहाँ भी भाजपा सरकार और सेंटर में भाजपा सरकार। एक सौ पिछहत्तर रुपये हॉर्स पावर, 1750 रुपये महीना, 21,500 रुपये इस देश का किसान अन्नदाता एक ट्वेल्व का बिल देता है और बराबर का स्टेट हरियाणा।
ठीक है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। देखिए आपके लिए काम मैंने बहुत आसान कर दिया, आपको उनकी ट्रिक बता दी है, आपके हाथ लग गई, गणित पूरा उन्होंने समझा दिया, आपके हाथ लग गया है, अब तो आप भी दे सकते हैं।
देखिए जो ये
उन्होंने बता दिया कि 300 यूनिट मुफ्त बिजली वो कैसे देंगे, आपके हाथ में गणित लग गया, सीधे सीधे बोला है उन्होंने सामने सामने बैठ के, पूरा बजट बता दिया, पूरा आंकड़ों का गणित का खेल बता दिया, तो आप भी दे दीजिए, परेशानी क्या है?
देखिए मैं आपको बताता हूँ, जो बिजली का विषय है, उन्होंने बताया कि वहाँ बिजली का कोई उत्पादन नहीं होता, हम खरीदते हैं और तब भी देते हैं, है ना। होता क्या है दिल्ली में, और इससे पहले जो सरकारें थी उसमें जो प्राइवेट कंपनियों से बिजली खरीदने का अनुबंध था वो 7 से 8 रुपए प्रति यूनिट था दिल्ली का भी। और अब जो यूपी में योगी जी की सरकार बनी है उसने प्राइवेट कंपनियों से जो बिजली खरीदने का अनुबंध किया है वो 4 से 5 रुपए यूनिट है।
देखिए, भाजपा झूठ का तंत्र है।
आप भाजपा छोड़िए, अपनी बताइए।
अपने बता रहा हूं ना, एक खबर अभी विदेश यात्रा पर आई थी, इन्होंने चला दी कि न्यूयॉर्क टाइम्स ने छापा कि best hope of the earth Modi ji हैं। उसने ट्वीट करके कहा कि हमने ये झूठी खबर है और हमने ऐसा कोई नहीं लिखा है, ट्वीट करा बाकायदा, और पूरी दुनिया में भारत का सर झुका है। पहली बार ऐसा हुआ कि प्रधानमंत्री की यात्रा को लेकर देश का इतना मजाक बनाओ। तो भाजपा का तो पूरा सिस्टम झूठ पर, प्रोपेगेंडे पर और लोगों को बहकाने पर है, क्योंकि विकास के लिए जाएंगे तो कोई न छुएगा।
ठीक है, ठीक है, ठीक है, आपकी बात मिल गई मुझे। जनता से ही बात करूंगा कि आप लोग भी जब नेता सामने होते हैं तो सवाल करना सीखिए, सवाल करिए अपने नेताओं से कि ये चीज क्यों नहीं हुई, वो चीज क्यों नहीं हुई, मुद्दों पर बात करिए, क्योंकि आखिर तक ये लोग फिर आपको ऐसे खींचते रहेंगे। जी जी,
अरे इतने मुद्दे शिक्षा का, चिकित्सा का, oxygen का, सड़क का, बिजली का, पानी का,
वहां तो वहां पैकेज मिल रहा है, वहां पैकेज मिल रहा है ना, आप पैकेज समझिए। आप वो आम आदमी पार्टी बैठी हुई है, वो 300 यूनिट मुफ्त बिजली दे रही है, ये पैकेज है। वो सुरक्षा की बात कर रहे हैं, वो सड़क की बात। अब आपको पसंद कौन सा आ रहा है?
पसंद हमें वो आएगा जो जातिवाद की बात ही नहीं करेगा, जो मुद्दों मुद्दों पे काम करेगा।
वो तो हर कोई करेगा।
वो तो जातिवाद की बात कर रहे हैं, वो तो हिंदू मुस्लिम अभी चिल्ला रहे हैं ना सारे, अभी चिल्लाने लगेंगे। जातिवाद और क्या है, ये है क्या? अभी नारे लगाने लगेंगे।
आपका नाम क्या है?
मेरा नाम एस के शर्मा है।
शर्मा जी, आप मतलब अभी तक किस पार्टी को, पिछली बार दफा किस पार्टी को वोट दिया था, अगर बता सके तो?
किसको? हम तो मुद्दों वाली पार्टी को देते हैं, जो काम सही काम करता है उसको देते हैं हम वोट।
कैसे आप आंकते कैसे हैं इस चीज को?
आंकते हैं, हमारे एरिया में देखते हैं, शहर में देखते हैं और जगह देखते हैं, आकलन करते हैं, पढ़े लिखे हैं, अनपढ़ थोड़े ही हैं।
जैसे कि बीजेपी कहती है कि वो राष्ट्रीय स्तर के भी काम करती है, बॉर्डर मजबूत करती है, सेना को मजबूत करती है, डिफेंस पे काम करती है, तो फिर उसको कैसे समझेंगे आप? स्थानीय लेवल पे तो ठीक है, उसको कैसे समझेंगे आप?
वो दिखता नहीं है क्या क्या कर रहे हैं ये? धारा तीन सौ सत्तर गाए जाएंगे, वहां का स्थिति देखो ना, वहां के कितने कश्मीरी पंडित उन्होंने वापस बुला लिए। बताओ आप, ये पूछ रहे हैं भाई साहब बुलाया उन्हें, मतलब आप ये, ये
कम से कम कम से कम कम से कम कम से कम 370 तो हटाई। नहीं नहीं
मुद्दे देखते नहीं है क्या हम? अब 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 जब चुनाव का झगड़ा आएगा तो वो चीन को घुसेड़ देंगे।
नहीं मतलब हाँ ठीक है,
अभी देख रहे हो ना, अभी अभी चीन वाला चक्कर चल रहा। अभी जब चुनाव का आएगा बोले सर
मैं समझ गया कि हाँ मतलब आम जनता भी जागरूक है, वो भी समझने लगी है मुद्दों को, वो भी मुद्दों पर बात करने लगी है, तो इससे तो नुकसान आपका हो गया है। आम जनता तो मुद्दों को समझने लगी है, पकड़ने लगी। अब आप सिर्फ 370 हटाई इसके भरोसे नहीं झुंझुना चला सकते। आप सिर्फ ये नहीं कह सकते कि ठीक है राम मंदिर देखो बनने जा रहा है। आप सिर्फ ये नहीं कह सकते कि मोदी जी देखो, मोदी जी देखो, मोदी जी के नाम पर अब एक आम आदमी यहाँ पर मेरठ में आपको वोट नहीं देगा, वो ये कह रहे हैं। कुल जमा बात ये है। अब तो फंस गए आप भी, क्योंकि मोदी जी के नाम पर तो बहुत लोगों ने सवारी कर ली विधायकी की।
देख
अब बताइए,
भाई, आप ये बताओ कि आप सवाल जो बार बार आप कर रहे हैं, इन्होंने सवाल करा, इनके सवाल का जवाब दूं कि आपके सवाल का जवाब दूं?
नहीं, दोनों एक ही सवाल है, मेरा कोई सवाल नहीं, मेरा जनता का ही सवाल है। नहीं नहीं, मेरा सवाल जो है जनता के लबोलुआ भी है। हाँ
देखिए, मोदी जी इस देश के सर्वप्रिय नेता हैं और
वो तो जनता तय कर लेगी, आप आगे बताइए।
देखिए, जितना आम आदमी पार्टी का एक वर्ष का बजट केवल इसका होता होल्डिंग, बैनर और विज्ञापनों का, मोदी जी का पंद्रह सोलह में 121 करोड़ रुपए खर्च हुए, सोलह सत्रह में अठहत्तर करोड़ रुपए खर्च हुए, सत्रह अट्ठारह में निन्यानवे पॉइंट नब्बे करोड़ रुपए खर्च हुए।
और 18-19 में 100 करोड़ रुपए और 19 से 2020 तक 46 करोड़ रुपए विदेश यात्राओं पर।
अच्छा, बहुत छोटी सी, बहुत छोटी सी बात कहूंगा, बहुत छोटी सी, बहुत छोटी सी, नहीं नहीं, एक मिनट, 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 एक मिनट रुकिए, एक मिनट, आप, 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 एक मिनट, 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 उन्हीं से सवाल कर रहा हूँ, उन्हीं से सवाल कर रहा हूँ, उन्हीं से सवाल कर रहा हूँ। ये बताइए, ठीक है, ठीक है, आपने आंकड़े बताए, ठीक है, आपने आंकड़े बताए, आपने जो आंकड़े बताए, आपने कहा कि आम आदमी पार्टी का ये बजट है और प्रधानमंत्री मोदी जी जो करते हैं उनका ये बजट है, तभी तो आप सत्ता में हैं, तभी तो वो प्रधानमंत्री हैं, तभी तो आम आदमी पार्टी दिल्ली में है, तभी तो आप प्रधानमंत्री हैं। आप कहाँ कंपटीशन कर रहे हैं?
मैं कंपटीशन नहीं कर रहा, मैं ये बता रहा हूँ जितना इनका एक वर्ष का विज्ञापन का बजट था उतना हमारी 5 साल की यात्राओं का बजट था। जो ये बार बार सवाल उठ रहे हैं। दूसरा
अरे भैया, आप प्रधानमंत्री हैं, आप कहाँ, मैं आपसे क्या सवाल कर रहा हूं, आप क्या जवाब दे रहे हैं? आपसे ये सवाल है कि यहाँ पर जो विकास की बात की जा रही है, वो कह रहे हैं कि बिजली महंगी हो गई है, वो कह रहे हैं पेट्रोल महंगा हो गया है, और ये आपको भी पता है, मुझे भी पता है, इनको भी पता है, सबको पता है। पेट्रोल आप भी डलाते हैं, मैं भी डलाता हूं, पेट्रोल महंगा हो गया है, जनता करा रही है, आपको समझ क्यों नहीं आ रहा? यह है सवाल।
देखिए,
अब मैं मैं एक मिनट, एक मिनट, मैं पूछ रहा हूं, पेट्रोल इतना महंगा हो गया, जनता करा रही है, आप कह रहे हैं मोदी जी का सूट देखिए सस्ता हो गया, क्या है?
जहां तक पेट्रोल की बात है, मोदी सरकार ने जीएसटी को लागू किया और पेट्रोल को भी सरकार जीएसटी में लाना चाहती।
अरे भैया, आपकी जीएसटी, आपका जीडीपी, इसका क्या करें? झुंझुने क्या करें? चाटे चूमे बिछाक सोजक करें क्या भैया? इतना बता दो बस, क्या करें? पेट्रोल सस्ता करो आप, पेट्रोल
सुनो तो सही ना, उसके लिए 25 प्रदेशों की सहमति आवश्यक है, 25 सरकारों की सहमति आवश्यक है। पेट्रोल का रेट एकदम नीचे आ जाएगा। ये
बढ़ाने में, बढ़ाने में कोई सहमति नहीं, बढ़ाने में कोई सहमति नहीं, घटाने में सहमति। ये बड़ा वाजिब मेरे मन में पर्सनल सवाल आया, जिलाध्यक्ष साहब से पूछ लो, आम आदमी पार्टी के हैं। ये बताइए, आपकी पार्टी के, जब उत्तर प्रदेश में मैं कई जगह गया हूँ, काफी मैं विधानसभा कवर कर चुका हूँ, नेता ज्यादा मिल रहे हैं, कार्यकर्ता नहीं दिख रहे।
मैं भी एक कार्यकर्ता हूं और वो भी एक कार्यकर्ता बैठा है आम आदमी पार्टी के।
आप नाम के आगे जिलाध्यक्ष लग गया। हाँ
मैं आपको बताता हूं, आम आदमी पार्टी का जो कार्यकर्ता है वो सामाजिक रूप से जितने भी लोग शोषित, पिछड़े और जितने भी लोग परेशान और हताश लोग हैं वो लोग हैं। दिल्ली के अंदर उन्हीं लोगों ने जवाब दिया, सत्तर में से सड़सठ दी, अब की बार बासठ हमें सीटें दी। और एक बहुत अहम मुद्दा, दिल्ली के अंदर साठ हजार करोड़ में दो सौ यूनिट बिजली फ्री देते हैं, चार सौ के आधे दाम लेते हैं, महिलाओं के लिए बस की यात्रा फ्री देते हैं, अच्छे स्कूल बनाते हैं, तमाम फैसिलिटी देने के बाद में बीस हजार लीटर पानी फ्री देते हैं। हिंदुस्तान में एकमात्र सरकार ऐसी है दिल्ली के अरविंद केजरीवाल जो मुनाफे का बजट देती है। ये सारी सरकारें घाटे का बजट देती है। क्यों देती है?
ठीक है, आपका वर्जन मुझे मिल गया। जी जी,
कहते हैं मैं प्रधान सेवक हूँ, और अगर वो जिलाध्यक्ष कह रहे हैं मैं कार्यकर्ता हूँ, तो आप मान क्यों नहीं रहे इस बात को? हर एक आदमी कार्यकर्ता है।
समझ में बात नहीं आती सर, बोलिए।
ठीक है, मैं आपके कहने से क्यों मानूं, इसका भी जवाब दे दीजिए।
नहीं, आप अपनी समस्या मानिए, मेरे कहने आप समझ।
मैं वही तो कह रहा हूं, नहीं मान रहा मैं, नहीं मान रहा मैं, नहीं मान रहा। ठीक है, मैं सवाल नहीं नहीं मेरा मेरा जो सवाल का जो तरीका है वो अलग चीज़ है, मेरा अलग विधान है, आपका अलग सोच समझिए।
देखिए, वैसे तो ये दक्षिण विधानसभा को लेकर चुनाव था, लेकिन चूंकि बात जो अमेरिका वालों ने कही कि देश में मोदी जी ने कहा जिंदा लोकतंत्र, उन्होंने कहा जिंदा नहीं गांधी जी का लोकतंत्र लाइए, तो बहुत कटाक्ष था। लेकिन उसके अलावा मेरा कहने का मतलब यह है कि अभी तेल पर चर्चा कर रहे थे, ये तो सरकार कोरोना काल में जब तेल सबसे कम बिका और जीरो रेट पर भी तेल मिला, उस दौरान उन्होंने रेट बढ़ाकर साढ़े पाँच लाख करोड़ रुपए दो साल में कमाने का काम किया। सारे सार्वजनिक उपक्रमों को बेच रहे हैं, पैसा कमाने का कोई जरिया नहीं है।
बेच रहे वाली बात आप कैसे कहते हैं? बेच रही वाली बात आप कौन बोलता है आपको?
लो, ये जितना बिक रहा है सब, ये बैंक बिक रहे हैं, ये कहाँ
कितने में कितने में डील होती है, मतलब कैसे ये बेचने की पूरी प्रक्रिया कैसे होती है, आपको क्या बताया गया है?
बेचने की प्रक्रिया यह है कि सार्वजनिक उपक्रमों की अपने चहेतों को नीलामी कर दी जाती है, उन्हीं की बोली लगवाई जाती है। फायदा करने वाली जितने सार्वजनिक उपक्रम उन्हें क्या बेचने की जरूरत है?
ठीक है, ठीक है, बेचने की जरूरत नहीं है, बेचने की जरूरत नहीं है। ठीक है, बीएसएनएल की हालत क्या हुई, एयर इंडिया की हालत क्या हुई, और स्कूलों में शिक्षा में सरकारी स्कूलों की बात कर लूं तो वहां पर जो स्तर है वो कहीं ना कहीं कम होता जा रहा है, ये उनका तर्क है, इसलिए इसका निजीकरण करने की बात कही जा रही है। जी बताइए।
दिल्ली में स्कूल कैसे अच्छे हो गए, अखिलेश सरकार में कैसे अच्छे चल रहे थे? निजीकरण नहीं है ये, देश को सामंतों के हाथ में बेचकर, देखिए देश को निजी कंपनियों को सामंतों को बेचकर देश को गुलाम गुलाम बनाने की प्रक्रिया है, नौकरियां खत्म करने की बात है।
नहीं आपने ठीक है, आपने एक और बात बोल दी इसके साथ, ठीक है, आपने बोला आपने बोला कि दिल्ली में कैसे सरकारी स्कूल अच्छे हो गए, ठीक है, उनके पास है दो चार मैंने भी देखे उदाहरण है। आपने उसके साथ अगली लाइन जोड़ दी कि अखिलेश सरकार में कैसे अच्छे हो गए, कैसे अच्छे हो गए?
हाँ, शिक्षा का बजट था भाई साहब, आप देखिए,
शिक्षा का बजट वो था कि खिड़कियों से कूद कूद के लड़के चीटिंग फेंकते थे।
कोई नहीं चिट्ठी फेंकता था, ये सब, ये तो ये
शिक्षा का बजट ये था कि चीटिंग धड़ल्ले से हो जाए कराई।
कोई चीटिंग वीटिंग नहीं होती थी।
शिक्षा का बजट ये था कि गांव देहात के छोटे नुक्कड़ों कस्बों में व्यापारियों ने स्कूल कॉलेज खोल दिए थे। हद है भैया, हद है। हाँ,
जेल में डालना आप इंसाफ समझते हैं?
क्या
बच्चों को पकड़कर जबरदस्ती जेल में डालना इंसाफ समझते हैं? और राज्यों में चुनाव, और राज्यों में
अब आप चीटिंग पतरा करके बन जाइएगा अधिकारी तो फिर वो अच्छी बात है।
दिल्ली में कौन सी एफआईआर होती है?
अच्छा ठीक है, जूते के नीचे चिप्पा नहीं, इनका कहने का मतलब समझिए, जूते के नीचे चिप्पा रख के या जेब में चिप्पी रख के आप वहां पर डॉक्टर बन जाइएगा और कल को किसी को मार दिया, वो अच्छी बात है।
ये संविधान कहता है, पेनल कोड कहता है, एक जुर्म की दो सजा कोई नहीं दे सकता। जब उसमें डब्ल्यू एच ओ में सजा है कि विदल्ट होगा, डिबार होगा, आप जेल में कैसे भेजेंगे? एक जुर्म की दो सजा नहीं होती। जिस बच्चे का एक साल डिबार हो गया, तीन साल की विदल्ट हो गया, उससे बड़ी फांसी उसे हो ही।
आप बार बार बच्चों का जिक्र क्यों कर रहे हैं कि बच्चे को कैसे, बच्चे को पकड़ेंगे, बच्चों का भविष्य है। आप भी ऐसे, मैं बात पे नहीं जाऊंगा। एक और बात बोली थी कि बच्चे हैं, गलती हो जाती है। बच्चे कौन? बच्चे बच्चे अपराध,
लड़कियों को गलती से उसे पर्चा पड़ा मिल गया, उसका विवाह होने जा रहा था, उसको उठा के जेल भेज दिया, उसे आत्महत्या करनी।
ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, बात कहना नहीं चाहता था लेकिन कह देता हूं, बच्चे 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 अपराध करते हैं। आपके नेताजी ने भी एक बार कहा था कि बच्चे गलती हो जाती है, लेकिन नहीं, अपराध हर किसी के लिए है।
फिर तो अपराध हर किसी, मैं ये कह रहा हूं कि एक अपराध की दो बार सजा कहां से दे दोगे?
बच्चे बच्चे क्या होता है?
न्याय नियम नहीं, अपराध है।
अरे अपराध तो है, नहीं है,
एक बार सुनो, एक अपराध की दो बार सजा नहीं दी जा सकती। नकल करना अपराध है, उसके लिए अनफेयर मींस का जितना यूनिवर्सिटी देती है वो सफिशिएंट है।
ठीक है, ठीक है, ठीक है, एक सवाल का एक जवाब हो सकता है।
जी एक सवाल का जवाब होगा, एक
ठीक है, इन्होंने कह दिया है कि एक सवाल का एक ही जवाब होगा, एक सवाल करूंगा एक ही जवाब पूछूंगा, एक ही सवाल का एक ही जवाब बोलूंगा, और जो अभी तक इन्होंने दिया नहीं था अब अब देंगे आप। आपने आपने नहीं,
पूछूंगा मैं नौ बताऊंगा, उधर वाला छह बताएगा, एंगल बदल जाएगा, जवाब बदल जाएगा।
ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, एक सवाल का एक ही जवाब दीजिएगा, वन वर्ड आंसर प्लीज। ठीक है, आप ये बताइए कि बीजेपी जो है आपको लगता है यूपी के लिए अच्छी है, हाँ या ना?
देखिए
हाँ या ना?
नहीं, मैं ऐसा किसी हाँ ना में जवाब नहीं दूंगा।
अरे बीजेपी यूपी के लिए अच्छी है, हाँ या ना?
क्या आपने चोरी
मतलब इनके मन में संशय है, मतलब आपके मन में संशय है कि हो सकता।
नहीं, संशय नहीं है। मैं एक प्रश्न पूछूंगा, आपने चोरी करना बंद कर दी?
मैंने चोरी कभी की नहीं, मैं सीधे कहूंगा मैंने कभी की ही नहीं। ठीक है, अब छोड़ दीजिए।
नहीं, आप हाँ करोगे ना करोगे, मैं आपसे पूछूं आपने चोरी करना बंद?
ठीक है, आप चलिए एक लाइन में बोल दीजिए, एक लाइन, एक एक लाइन में, एक लाइन में बोल दीजिए। बीजेपी यूपी के लिए अच्छी है,
भारतीय जनता पार्टी जनता के लिए ठोको सरकार, बिल्कुल जनता इससे त्रस्त है कोरोना काल से।
ठीक है, बस बोल दिया आपने, आपने बता दिया जनता त्रस्त है, ठीक नहीं है। अब मेरा एक सवाल है जो मैंने आपसे पहले भी पूछा, फिर पूछता हूं ताकि जनता तक मैसेज क्लियर जाए। आपने बीजेपी की वैक्सीन लगवाई थी या सरकार की वैक्सीन? सीधे बताइएगा।
भारत के टैक्स पेयर के
नहीं, बीजेपी की वैक्सीन लगवाई थी, सरकार की वैक्सीन। अखिलेश यादव के पहले बयान वाली वैक्सीन लगाई थी या दूसरे बयान वाली?
भारत के टैक्स पेयर के पैसे की किसी के बाप का हिंदुस्तान नहीं है, ये भारत के लोगों का है, लोकतंत्र का देश है।
ठीक है, मतलब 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 जब अखिलेश यादव ने कहा बीजेपी की वैक्सीन है तो आपने चिट्ठी लिखी, आपने उनके खिलाफ गए, आपने ट्वीट किए, मैसेज किए, सब किया।
अब जब उस, उस गलती को सुधारा ना,
गलती थी, ठीक है, गलती थी, ठीक है, गलती थी, ठीक है, गलती थी, ठीक है, गलती थी, गलती थी, ठीक है, कोई बात नहीं, नेता है, गलती हो जाती है, नहीं नहीं, नेता है, गलती हो जाती है, कोई बात नहीं, निराश नहीं होते, निराश कभी नहीं होते, गलती हो जाती है, कोई समस्या।
मैं पूछूं आपने चोरी करनी छोड़ी?
अरे आप कहाँ चोरी पड़े हो, चले ठीक है, हाँ जी जी
मैं ये कह रहा था, अभी आप बात कर रहे थे बीएसएनएल को अभी तक थ्री जी से आगे फोर जी पर नहीं पहुंचाया, एमटीएनएल को बर्फ में लगा दिया और अडानी अंबानी को फाइव जी तक दे रहे हैं आप, ऐसा क्यों कर रहे हैं? अभी वो बेचने की बात कर रहे थे, मैं उसी पर बोल रहा हूँ।
ठीक, हाँ जी।
भैया सुनो सब, अभी यहाँ पे एक सवाल पूछा गया था कि मोदी जी की विदेश नीति का क्या लाभ हुआ। मोदी जी की विदेश नीति का ये लाभ है, पहले हमारे देश में सरकटी लाशें आती थी और अब मोदी जी की विदेश नीति के दबाव से हमारा अभिनंदन चौड़ा होके रास्ते से आता है, ये लाभ है। और मुस्लिम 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 बहनों को तीन तलाक से मुक्ति देने का काम ये मोदी जी ने किया है। जो अब मुस्लिम बहनें बहनें हमारी सर खुला होके अब आराम से घूमती हैं, तीन तलाक से आज़ादी दिलाई है उन्हें, ये काम मोदी जी ने किया है।
आप देखिए, आप समझ नहीं रहे हैं, मुद्दा बहुत गंभीर हो चुका है, गंभीर विषय, आप घिर रहे हैं। चुनावों से पहले बिठे बिठाए समाजवादी पार्टी को मुद्दे मिल रहे हैं। मनीष गुप्ता की हत्या होना एक बहुत बड़ी बात है, क्योंकि इनकाउंटर पर अभी तक आप जो अपनी पीठ थपथपा रहे थे, इस बात को मैं बार बार कहता हूं कि एनकाउंटर जो है वो कहीं ना कहीं, आप लोग कितनी भी तालियां बजा लीजिए कि बहुत बढ़िया हुआ एनकाउंटर, लेकिन एक चीज है कि पुलिस का काम है अपराध को रोकना, क्राइम को रोकना, अपराधी को पकड़ना और उसे अदालत तक ले जाना। आगे अदालत का काम है उसको क्या सजा देनी है, क्या कुछ देना है। जब तक ये पुलिस ये सोचने लगेगी कि हम ही सजा देंगे, हम ही अपराधी को पकड़ेंगे, हम ही सब कुछ कर देंगे, ये बहुत गंभीर परिणाम है। इसीलिए बार बार कहता हूं कि इनकाउंटर पे ताली नहीं बजाओ, इनकाउंटर पे ताली बजाओगे उसी का परिणाम है कि मनीष गुप्ता की हत्या हो जाती है, क्योंकि पुलिस को लगता है कि वो किसी को भी मार सकती है, ठोको नीति अपना सकती है। ये बहुत गंभीर विषय है, ये मैं खुद अपने पर्सनल लेवल से कह रहा हूं, लेकिन है तो ये ठोको नीति तो आपकी अब चलने वाली है नहीं, इस पर वोट बटोरने की कोशिश बिल्कुल मत करिएगा। लेकिन हाँ, आप घिर चुके हैं आप। अब ये बताइए, ब्राह्मण भी आपसे छिटका मालूम पड़ रहा है, क्योंकि तमाम जो बाकी पार्टियां हैं वो कहीं ना कहीं उसको इनकैश करने की कोशिश कर रही हैं। अब आपके पास क्या है?
हमारे पास पिछले पाँच साल के किए हुए काम हैं। और जहाँ तक ब्राह्मण की बात है, ब्राह्मण हमसे कहीं छिटका नहीं है। और आपने एनकाउंटर की बात कही, पहले कोई बैंक तक जाता था, पैसे निकाल के लाता था, घर तक नहीं पहुंच पाता था। योगी सरकार बिल्कुल भी एनकाउंटर को बढ़ावा नहीं दे रही, लेकिन भय मुक्त समाज, भय मुक्त वातावरण
भयमुक्त समाज बनाते बनाते, भयमुक्त समाज बनाते बनाते आपने एक पत्नी का सुहाग छीन लिया, एक बेटे के सर से उसके पिता का साया हटा दिया। ऐसा भयमुक्त समाज किसी को नहीं चाहिए। भैया हाथ जोड़ के प्रणाम आपसे। बाकी विकास की बात की, वो जाते जाते ये खत्म कर दूं कि समाजवादी पार्टी भी विकास का झुंझुना लेके खूब हिजाती रही, आखिरी में झुंझुना टूट गया, बाजा फट गया। चलिए आप पर आते हैं। आरएलडी भैया ये बताइए, <laughs> आरएलडी भैया ये बताइए, आप बड़ा बढ़िया मुस्कुरा रहे हैं, ये बताइएगा कि आप जो हैं, ठीक है किसान आंदोलन आ गया, बिल्कुल चुनाव सर पे था, किसान आंदोलन आ गया, ठीक है दस ग्यारह महीने में आपको तो बढ़िया ताकत मिल गई, आपने किसान आंदोलन के सहारे आपकी जो राजनीति थी उसको फिर से चमकाने का काम कर लिया, लेकिन कब तक? क्योंकि इससे पहले भी आप सपा के साथ चुनाव लड़े थे, ज्यादा कुछ फायदा, ज्यादा क्या बिल्कुल फायदा ही नहीं हुआ, इस बार भी है फायदा कैसे? आपका खुद का बताइए ना क्या होने वाला है, आपकी पार्टी का क्या, आपके जो पार्टी के जो पूरे पहले के जो लोग रहे, पच्चीस साल पुरानी आपकी पार्टी है, पच्चीस साल पहले जो आपकी पार्टी को चलाने वाले जो लोग थे, चौधरी चरण सिंह की बात करूं, अजीत सिंह की बात करूं, उनके पास ताकत थी। आज जो छोटे चौधरी साहब आए हैं, आपको लगता है कि वो पार्टी को नैया पार खींच ले जाएंगे?
नहीं, बिल्कुल छोटे चौधरी हमारे पार्टी की नैया पार करेंगे और छोटे चौधरी को हर समाज, हर वर्ग साथ दे रहा है और किसान सबसे बड़ा साथ दे रहा है, क्योंकि छोटे चौधरी एक युवा हैं, युवा की तरह युवाओं को मन को चाह रहे हैं और उनके मन की बात ले रहे हैं, हर समाज के मन की बात ले रहे हैं। हमारी पार्टी इसलिए आगे बढ़ती जा रही है और बढ़ती चलेगी और आने वाले चुनाव में बाईस में गठबंधन के साथ इस यूपी में सरकार बनाएगी, बड़ा अहम रोल निभाएगी लोकदल, क्योंकि हमने हमेशा किसानों का साथ दिया, वंचितों का साथ दिया है।
और देते रहे हैं और देते रहेंगे हम।
ठीक है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, शानदार। ठीक है, आम आदमी पार्टी पर आते हैं। ठीक है, आपके पास इसके अलावा शिक्षा की बात कर ली मैंने, ठीक है, आपने सरकारी स्कूलों का मॉडल पेश कर दिया जैसे गुजरात मॉडल, वो आप भी एक तरीके से उसी तरीके की चीज़ की बातें कर रहे हैं। ठीक है, शिक्षा की बात हो गई, और भी चीज़ें, बिजली की बात हो गई, पानी की बात हो गई, लेकिन अगर अपराध की बात करूँ, जाति की बात करूँ, धन की बात करूँ, दंगे की बात करूँ, इसके साथ ही सड़क पर जो सुरक्षा की बात होती है उसकी बात करूँ, इन सबसे कैसे,
मैं आपको बता देना चाहता हूं, जैसे विवेक रस्तोगी जी अभी भयमुक्त भारत या प्रदेश की बात कर रहे थे, दो बैंक से पैसे लाने की बात कर रहे थे, तो ये डिजिटल इंडिया हो गया है। आजकल सब मोबाइल से ट्रांसफर करते हैं।
किसने क्या डिजिटल इंडिया?
डिजिटल इंडिया सरकार मोदी ने किया, मानते हैं, लेकिन
ठीक है, ठीक है, बढ़िया, ठीक है।
लेकिन इसके बाद मैं आपको भयमुक्त बता देना चाहता हूं कि जो उन्होंने किया उसके बाद बैंक से पैसे निकालने का टैक्स भी उन्होंने जितना ज्यादा लिया, एक बार निकालने के बाद हमें वो डिजिटल नहीं चाहिए जिसको उन्होंने बनाया।
पहले आप कहते हैं डिजिटल दिया, फिर कहते हैं नहीं चाहिए। भैया क्या चाहिए? जब भी आपके पास आता हूं सवाल लेके, पहले आप मुस्कुरा लेते हैं, मन में सोच लेते हैं कि ये वाली लाइन जो है रट्टा मार के पेल दूंगा सीधी, रुकूंगा नहीं कहीं भी।
देखिए रट्टे की स्थिति यह है मेरे भाई,
देखिए चालू हो गया, सवाल तो किया ही नहीं, फिर शुरू हो गया, माइक को इधर करने की जरूरत थी बस। रुकिए रुकिए, दो मिनट रुकिए, दो मिनट रुकिए,
आपकी उम्र है उस
उतनी मेरी कमर है, ठीक है, बढ़िया, ठीक है, ठीक है, अब रुकिए, अब मेरी, अब रुकिए, ठीक है, ठीक है, ठीक है, रुकिए, अब रुकिए, रुकिए, रुकिए। समाजवादी पार्टी से मेरा सवाल,
है उतने साल से मैं ये डिबेटें करता हूँ, लगभग तीस साल से, 95 से मैं निगम पार्षद हो चुका था।
ठीक है, तुम
तो ये मैं, मुझे क्या बोलना क्या नहीं, इस राजनीतिक मैं नाराज नहीं हो रहा।
फिर नाराज हो गए।
आप जो लोगों पे हावी हो गए थे, आप फंस गए, आप थोड़ा सा आपको बहुत
आप मेरी पहले के आधे घंटे पहले की बात पे अभी तक गुस्सा बैठे हैं, मैं माफी मांग ली आपसे, चलिए ठीक है, अब एक और सवाल का जवाब दे दीजिए।
आप नौजवानों बहुत आगे जाना, भाषा बहुत प्यार से, डरावनी, फंस गए थानेदार।
तो क्या करूं, सवाल करना छोड़ दूं? वो दौर चले गए, वो दौर चले गए जब एक्सपीरियंस इसकी बात होती थी, वो छोड़िए।
आप पूछे क्या पूछना चाह रहे हैं?
ठीक है, अब सवाल कर लूं आपसे। ठीक है, सवाल ये है कि बार बार जो है अपराध का जो आपके ऊपर टैग लगा हुआ है कि आपकी सरकार में गुंडागर्दी चरम पर थी, उनके पास सबसे बड़ा मुद्दा यही है बोलने के लिए कि सपा आएगी तो वही अपराध आएगा, वही गुंडा राज आएगा, वही माफिया राज करेंगे। इस टैग से अपने आप को मुक्त कैसे करेंगे जब तक माफियाओं का साथ आप नहीं छोड़ेंगे? ये बात करना बिल्कुल ठीक नहीं है कि कितने मुकदमे हैं, कितने मुकदमे हैं, ऐसे आप जनता को नहीं समझा पाएंगे। जनता जानती है कि कौन किस लायक है, जनता समझती है कौन अपराधी है, कौन माफिया है।
2006 में जब सरकार गई थी तो यही कहा था कि गुंडाओं की सरकार है, गुंडागर्दी हो गई, ये गुंडागर्दी हो गई। उसके बाद सरकार बदली, पूर्ण बहुमत अखिलेश यादव जी के नेतृत्व में सरकार बनी, तो गुंडों की सरकार थी वो जनता ने 2012 में,
कब अखिलेश यादव जी के नेतृत्व, अखिलेश यादव जी के नेतृत्व में बनी,
और किसको, कौन था 2012 मुख्यमंत्री?
मुलायम सिंह यादव जी के नेतृत्व में बनी थी, अखिलेश यादव जी बाद में मुख्यमंत्री बनाए गए।
भैया नेतृत्व में नहीं बनती, उन्हीं को जो सरकार बनाता है उसके नेतृत्व में बनती है।
वो राष्ट्रीय अध्यक्ष थे, वो मालिक थे, लेकिन जो नेतृत्व होता है, जिसको सरकार उनके नेतृत्व में मुख्यमंत्री का नेतृत्व होता है।
आप लोग कोई भी ये बात मान सकता है कि 2012 से पहले 11 में अगर सड़क के कूचे में जाओ और किसी प्रभाकर यादव से पूछो कि भैया किसके नेतृत्व से सपा सरकार चुनाव लड़ रही, तो वो अखिलेश यादव का नाम लेता, मुलायम सिंह यादव जी का नाम लेता।
अखिलेश यादव जी ने 6000 किलोमीटर की रथ यात्रा की, आप कैसी बात कर रहे हैं?
अरे भैया ठीक है, वो है तो उनके हैं तो एक ही पार्टी के, वो आप उनसे भी नाराज हैं क्या?
मेरा कहना, मैं आप बात में घुमाओ, जो बात
आप ये बताइए, मैं मैं अखिलेश यादव जी के पिता की तो बात कर रहा हूं, वो भी तो मुलायम सिंह यादव भी तो आपकी पार्टी के संरक्षक है,
संरक्षक नहीं है, बाप है, मालिक है, सब कुछ है।
वही तो फिर आप क्यों उस बात से वो कर रहे?
मेरा कहना था कि अखिलेश यादव जी के नेतृत्व में सरकार बनी तो जो 2012 से पहले गुंडा गुंडा तो उसको जनता ने खुद स्वतः समाप्त कर दिया। इस बार ये कर रहे हैं 2022 में अखिलेश यादव जी के नेतृत्व में सरकार बनेगी, राष्ट्रीय लोकदल होगा, और जिसे राष्ट्रीय
ठीक है, राष्ट्रीय लोकदल, राष्ट्रीय लोकदल होगा, चाचा चाचा होंगे, राष्ट्रीय लोकदल होगा, ठीक है, चाचा होंगे।
चाचा भी होंगे, आस पड़ोस के भी होंगे, आप भी होंगे,
चाचा तो इंतजार, चाचा तो इंतजार कर रहे हैं, चाचा तो बार बार बयान दे रहे हैं कि भैया हम तो तैयार बैठे हैं, हमें लो तो क्यों नहीं ले रहे?
ले लेंगे। आपको इतनी इतनी जल्दी क्या है, ले लेंगे।
जनता को जल्दी है,
घर की बात है, घर की बात है, जिस दिन चाहेंगे बैठ जाएंगे,
पार्टी घर की है। अच्छा ठीक है, ठीक है, एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट, ठीक है, पार्टी ठीक है, पार्टी एक घर की है,
पड़ोस को भी लेंगे, हम तो सबको साथ लेंगे। बिल्कुल। जो
आपने कहा घर की बात है, पार्टी एक घर की है।
अरे सुनिए भाई, वासुदेव कुटुंब पूरा विश्व एक कुटुंब है, घर है।
नहीं नहीं मेरा
मैं तो उस जो सनातन धर्म है उसी की थोड़ी बता रहा हूँ। क्या पूरा विश्व एक परिवार हो सकता तो क्या पार्टी परिवार नहीं हो सकती?
आपने बोला,
जनता पर किससे पूछो, सब कहते हैं एक परिवार है, पार्टी नहीं है। तो तुम इसमें इतना क्यों चौंकने की बात है? आ, चाचा ग्यारह है, बारह है, सब हो जाएगा। बस योगी जी का जो मोदी जी का हटाने का प्रयास था वो अखिलेश यादव जी पूरा करेंगे, क्योंकि हम सरकार बनाएंगे 2022 में और योगी जी हट जाएंगे। 200 विधायकों की मन की तमन्ना कैसे पूरी होगी, जिन्होंने इस्तीफा दिया था संतोष जी के हाथ में कि हटाइए योगी जी को।
आपकी जो मूल भावना है, आपकी जो प्रायोरिटी है वो ये है कि योगी जी को सत्ता से हटा दें,
इस
बस यही है ना आपके मन में जो पॉइंटेड चीज चल रही है वो यही चल रही है कि योगी जी को सत्ता से हटाना है, किसी भी तरह से, किसी भी प्रयासों से, कुछ।
इतने निरंकुश और निर्दयी
जी जी
ये हमेशा दंगे कराते आए हैं, ये हमेशा दंगे कराएंगे, गुंडा राज फैलाएंगे और ये जो जातियों की राजनीति करते हैं इनसे ज्यादा कोई नहीं है। समाजवादी पार्टी सबसे ज्यादा जातीय राजनीति करती है, यादवों की, मुस्लिमों की। एक भाजपा ऐसी पार्टी है जिसने आज तक किसी लिए जाति के सबके लिए एक समान है, किसी ने कोई एक वो नहीं कराया कभी भी।
एक समस्या वाली बात बता दूं, असदुद्दीन ओवैसी भी आ चुके हैं, आपका गणित जो है वो फेल हो जाएगा,
कौन है असदुद्दीन ओवैसी?
आपकी बी टीम।
नहीं, हमारी नहीं, भाजपा की लिखी हुई स्क्रिप्ट उनकी पढ़ते हैं।
असदुद्दीन ओवैसी को तो बिल्कुल फुटबॉल बना रखा है, वो कहते हैं उनकी बी टीम, वो कहते हैं उनकी बी टीम, किसकी बी टीम है?
देखिए, बीटीएम बिहार में पढ़ी हुई स्ट्रीट पढ़ी, भाजपा लाभ में रह गई। वहां का बंगाल का हिंदू मुसलमान समझ गया, ओवैसी को साफ कर दिया, मोदी जी अपना आप बाहर हो गए।
मुझे तो ऐसा लगता है जैसे आम आदमी पार्टी के हमारे भाई साहब ने कही कि आप ही बीजेपी की बी टीम है और आपकी सी टीम है असदुद्दीन ओवैसी। ठीक है, चलिए,
कह रहा था कि जो वैक्सीन वगैरह लगवाई थी वो केंद्रीय राज कर, राज कर्मचारियों का पैंतीस हजार करोड़ रुपया था, जिसके माध्यम से वो पैसा जब्त करके उससे वो एक वैक्सीन लगाई। सरकार ने कोई खर्चा नहीं करा, सब हमारा जनता का पैसा है वो।
वैक्सीन लग गई प्रभु, बस यही बढ़िया। जनता जनार्दन से आखिरी बार में एक बात बोलूंगा कि आप लोग हमेशा मुद्दों पर जितना ज्यादा बेहतरीन तरीके से बोलेंगे, सोचेंगे, समझेंगे, वो ज्यादा बेहतर होगा, क्योंकि सत्ता पक्ष का काम है कि चुनावों से पहले आकर किस तरीके से ध्रुव को मोड़ना है, किस तरीके से मुद्दों को डाइवर्ट करना है, क्योंकि जमीन पे जिसने काम किया होगा वो बड़ी बड़ी बातें नहीं करेगा, वो सिर्फ मुद्दों की बातें करेगा। जाने से पहले आप में से कोई कुछ बोलना चाहता हो तो बोल सकता है।
ये बैठे हुए जनता ने 2014 में भारतीय जनता पार्टी को जनादेश दिया, उसका अपमान कर रहे हैं। 2017 में जनता ने जनादेश दिया, उसका अपमान कर रहे हैं बैठ करके। 2019 में जनता ने जनादेश दिया भारतीय जनता पार्टी को, उसका अपमान कर रहे हैं। वैक्सीन हमने पूरे दुनिया में सबसे पहले हिंदुस्तान ने बनाई और पूरे दुनिया में नाम कमाया कि हिंदुस्तान ने वैक्सीन दी, उसका वैज्ञानिकों का अपमान कर रहे हैं मोदी जी की वैज्ञानिक बना करके कि ये वैज्ञानिकों का अपमान करते हैं कि ये मोदी जी की वैक्सीन है और उसकी वैक्सीन है।
चलिए ठीक है, समझ गया आपकी पूरी बात को समझ गया। नहीं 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 नहीं, रुकिए रुकिए, तालियां ऐसे मत बजाइएगा वरना ताली बजती रह जाएगी और सिट्टी पिट्टी गुल हो जाएगी। इनके कहने का मतलब नहीं समझे, इनके कहने का मतलब ये था कि भैया वोट दे दिया, हम सत्ता में आ गए, अब अगर तुमने सवाल किया तो तुम बेइज्जती कर रहे हो, अगर तुमने चू चा च्यू कर दी तो बेइज्जती कर रहे हो, अगर तुमने अगर तुमने ये पूछ लिया, अगर तुमने अगर तुमने जनता सुनिए सुनिए, अगर आपने ये पूछ लिया कि सड़क क्यों नहीं बनी भैया हमारी, आप अपमान कर रहे हैं, तो अगर ऐसा अपमान कर रहे हैं तो भैया चलिए बिल्कुल आप प्रोग्राम को बाइंड अप करते हैं। प्रोग्राम को बाइंड अप करने से पहले एक आखिरी बात बता दूं कि जनता हमारे सामने थी, नेता लोग हमारे सामने थे, सभी ने बहुत शानदार तरीके से जवाब दिए। बस ठीक है, सभी सभी विधा सभी लोगों ने बहुत शानदार तरीके से हमारे जवाब दिए, सबके लिए एक बार ताली हो जाए। ठीक है, तो सब एक बार ताली बजा दीजिए। बहुत शानदार आप लोगों ने बोला, लेकिन हाँ मुद्दों पर जब बात होनी चाहिए तो ये बात होनी चाहिए कि सड़क मिली कि नहीं, शिक्षा मिली कि नहीं, अपराध कम हुआ कि नहीं, बिजली मिली, पानी मिली, इन सब चीज़ों पर बात होनी चाहिए। क्योंकि राष्ट्रीय मुद्दों पर लड़ते लड़ते कहीं आप ये ना भूल जाएं कि विधायक आपका अड़ोसी होगा, आपका पड़ोसी होगा। बाकी जाते जाते सत्ता से मेरी एक ही दरख्वास्त है कि जनाब जनता का ख्याल रखिए जब तक आप सत्ता में हैं। बाकी तो जय श्री राम, नमस्कार।